मुझे ये नया जीवन सिर्फ कुछ चरसिंग का सरवनाश करने के लिए मिला है और उस रास्ते पे सिर्फ तुम दोनों मेरी मदद कर सकते हो तुम ही वो दो हो जो एक औरत की कमजोर बाहों को मर्द की ताकत वर बाजियों का सहारा दे सकते हो पस यही कुद्रत है यही मा का वर्तान बोलो करोगे ना मेरी मदद जूट जूट बोल रही है तू मैं कोई जूट नी कह रही है जूट बोल रही है तू जूट बोल रही है हर बार रही है जूट बोलती है और जब इसका जूट पगना जाता है, तो एक और जूट बोलती है, एक और मंगड़त कहानी सनाती है, ये, ये तो एक नागिन है, नागिन, जो दिलों को डस्ती है, होश उड़ा ले जाती है, जहर पहला जाती है, और फिर नए शिकार के तलाश में निगलती है, इसकी हरदा मेरे दिल से चाहता था कि मैंसे दूर हूं मुझे दूर ले चल मेरे यार बुझे से बहुत दूर ले चल चल यार नहीं किशन नहीं यह इस बार जूट नहीं कह रहे हूं क्या ऐसे तो कहा रहा शंकर आप यह पहली बार सच कह रही है किशन आज इसकी जुबा नहीं इसका दिल बोल रहा है बहुत अत्याचार हुआ ना तेरे साथ बहुत जुल्म हुआ है ना लेकिन एक बात कहूं यह संसार भगवान ने रचा है अगर वो एक रास्ता बंद कर देता है तो नजाने कितने रास्ते खोल देता है अगर कुछ पल के लिए अंधेरा कर देता है तो उमीद की रोशन किर्णों से एक नए सवेरे का उजाला भी ले आता है उसने तुझे जो रास्ता दिया है उस रास्ते पर हम चलेंगे तुम्हारी मदद हम करेंगे तुम्हें तुम्हारी मंसिल तक हम पहुंचाएंगे रूपा यह तुछा कह रहा है क्या कह रहा है तु शंकर तु भी इसकी बातों में आ गया यह डोंगी है डोंगी जूर बोलती है यह नहीं किशन यह सच कह रही है और हमारा कर्म यही बनता है कि हम इसकी मदद करें हमें इसके साथ जाना होगा किशन यह क्या पकबस कर रहा है तू मैं इसकी कोई मदद नहीं करूंगा कई नहीं जाओंगा मैं इसके साथ अगर तू नहीं जाएगा तो मैं जाओंगा वारे औरत एक ने पहजान लिया तो दूसरे को भास लिया किशान क्या बक्रा है तू जो औरत की इफाज़त करता है वो सिर्फ पती आशिक नहीं होता मर्द का एक और रूप भी होता है जिसे भाई कहते है आज से मैं तुम्हारा भाई हो रूपा तुम्हारी इफाज़त मैं करूगा